हेलो दोस्तों, study glows में आपका स्वागत है। तो आज हम Goa और Maharashtra के नेशनल पार्क को कवर कर लेंगे। तो इसी के साथ हमारे वेस्टर्न स्टेट्स के नेशनल पार्क जो है कवर हो जाएंगे सारे के सारे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Bhagwan Mahavir sanctuary and Mollem national park. देखिए bhagwan mahaveer sanctuary and mollem national park, इसका एरिया जो है 240 स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। और ये एक प्रोटेक्टेड एरिया है जो वेस्टर्न घाट्स में लोकेटेड है, संगुम तालुक में, ठीक है, जो कि है Goa में, ईस्टर्न कर्नाटक के ईस्टर्न बॉर्डर के साथ। फिर से बोल दे रहा हूं, ये 240 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और ये प्रोटेक्टेड एरिया है जो संगुम तालुक के वेस्टर्न घाट्स में लोकेटेड है, ठीक है, Goa में, कर्नाटक के ईस्टर्न बॉर्डर के साथ। एरिया जो है वो मोलन के पास सिचुएटेड है और पनाजी जो स्टेट कैपिटल है Goa की, उसे 57 किलोमीटर दूर है, ठीक है। यहाँ पे आपको दूध सागर फॉल्स और तामड़ी फॉल्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको नोमेडिक बफेलो की कम्युनिटी दिखाई देगी जिसका नाम है ढंगर। फ्लोरा फौना देखते हैं। यहाँ पे आपको west coast tropical evergreen forest, west coast semi evergreen forest, moist deciduous forest देखने को मिलेगा। स्पीशीज जो है टर्मिनेलिया, लैगरस्ट्रोमिया, जैलिया, डलबेर्गिया, ये आपको स्पीशीज देखने को मिलेगी। तो ये हमने देखा Goa के नेशनल पार्क। अब हम देखेंगे महावीर के महाराष्ट्र के नेशनल पार्क, ठीक है। तडोबा नेशनल पार्क, पहले आप इसका मैप देखिए। देखिए ये है तडोबा नेशनल पार्क, ये महाराष्ट्र के चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और इसका एरिया जो है 625.4 स्क्वायर किलोमीटर है और ये महाराष्ट्र का सबसे ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, ठीक है। तो ये ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट नेशनल पार्क है महाराष्ट्र का। तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व जो है ये टाइगर रिजर्व है जो चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। एरिया 625.4 के स्क्वायर किलोमीटर है और ये महाराष्ट्र का टॉप वाइल्ड लाइफ डेस्टिनेशन है। और तडोबा नेशनल पार्क जिसका एरिया 116.55 स्क्वायर किलोमीटर है और अंधेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिसका एरिया 508.85 स्क्वायर किलोमीटर है, ये दोनों फॉर्म, ये दोनों मिलकर बनाते हैं तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व को। और ये चायमूर हिल्स, मोहरली, कोलसा रेंजेस को कवर करता है, ठीक है। तो फिर से बोल दे रहा हूं, ये महाराष्ट्र का टॉप वाइल्ड लाइफ डेस्टिनेशन है और इंक्लूड करता है Tadoba national park और अंधेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को, और ये टुगेदर फॉर्म करते हैं, मिलकर ये फॉर्म करते हैं तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व को, और ये कवर करता है चायमूर हिल्स, मोहरली और कोलसा रेंजेस को, ठीक है। अब तडोबा नेशनल पार्क में आप देखिए कौन कौन से एनिमल्स फॉरेस्ट मिलते हैं। यहाँ पे आपको टीक मिलेगा, बैम्बू मिलेगा, लेक्स, मार्शलैंड, ये सब देखने को मिलेगा। Animals tiger, panther, hyena, sloth bear, wild dogs, jackal, barking deer, bison, sambar, ये सब आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखेंगे हम लोग Sanjay Gandhi national park. Sanjay Gandhi national park जो है ये 87 किलोमीटर में फैला हुआ है। ये भी प्रोटेक्टेड एरिया है मुंबई में, ठीक है। इसको 1996 में स्टैब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका बोरीवली में है। अब यहाँ पे फ्लोरा देखिए, कडम्बा, टी, करंज, शीशम और एकेकिया, जिजिफस, यूफोर्बिया, ठीक है, रेड सेल कॉटन और भी आपको वैरायटी ऑफ फ्लावर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। करवी और करवी जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा इस पार्क में। फौना देखिए, यहाँ पे cheetal, rhesus macaque, bonnet macaque, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे ब्लैक नेप्ड मुंजैक जो बार्किंग डियर होता है, porcupine, Asian palm civet, chevrotain, grey langur, Indian flying fox, sambar deer, leopard, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। एवीफोना देखिए, यहाँ पे बर्ड्स आपको jungle owlets, golden orioles, racket tailed juncos, drongos, minivets, magpies, robins, hornbills, bulbul, sunbirds, ये सब आपको यहाँ पे बर्ड्स देखने को मिलेंगी। और यहाँ पे आपको किंगफिशर, माइनास, ड्रोंगोज, ये सब की भी आपको यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब हम देखें चंडोली नेशनल पार्क। पहले इसका मैप देखिए। देखिए ये है चंडोली नेशनल पार्क, ये लोकेटेड है सांगली डिस्ट्रिक्ट के चंडोली डैम के पास, ठीक है। और इसको नेशनल पार्क जो है डिक्लेयर किया गया था 2004 में, लेकिन उससे पहले इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के तौर पे डिक्लेयर किया था 1985 में, ठीक है। तो ये सांगली डिस्ट्रिक्ट में चंडोली, चंडोली डैम के पास लोकेटेड है। अब ये देखिए, ये नेशनल पार्क है और तीन डिस्ट्रिक्ट जो है महाराष्ट्र की उसमें ये फैला हुआ है। सतारा, कोल्हापुर और सांगली डिस्ट्रिक्ट में ये नेशनल पार्क फैला हुआ है। इसको स्टैब्लिश किया था एज अ नेशनल पार्क मई 2004 में, और पहले इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के तौर पे डिक्लेयर किया था 1985 में। मैप देख चुके हैं। अब ये लोकेटेड है सांगली डिस्ट्रिक्ट के चंडोली डैम के पास, ठीक है। फिर से बोल दे रहा हूं, सांगली डिस्ट्रिक्ट के चंडोली डैम के पास ये चंडोली नेशनल पार्क जो है लोकेटेड है। देखिए ये राधा नागरी और कोयना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बीच में लाया करता है और सह्याद्री टाइगर रिजर्व का साउदर्न पार्ट को फॉर्म करता है ये, ठीक है। फिर से बोल दे रहा हूं, ये राधा नगरी और कोयना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बीच में लाया करता है और सह्याद्री टाइगर रिजर्व का साउदर्न पार्ट को फॉर्म करता है, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारी स्पीशीज, एनिमल्स और फॉरेस्ट के कई प्रकार आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे कोई tiger, leopard, Indian bison, leopard, cat, sloth bear, giant squirrel, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको barking deer, sambar deer, mouse deer, black buck, ये सब भी आपको देखने को मिलेंगे। अब हम देखें गुगामल नेशनल पार्क। ये देखिए, पहले मैप देखिए, ये है गुगामल नेशनल पार्क। इसका लोकेशन जो है ये अमरावती के चिकलधारा और धरनी तहसील्स में लोकेटेड है। इसका एरिया जो है वो 1673 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। बड़ा नेशनल पार्क है ये। और दूसरी बात ये है, ये मेलघाट टाइगर रिजर्व का भी पार्ट है, ठीक है। तो ये देखिए, इसका एरिया जो है 1673.93 स्क्वायर किलोमीटर में लोकेटेड है और उसको 22 फरवरी 1974 में इसको बनवाया गया था, ठीक है। और ये अमरावती डिस्ट्रिक्ट के चिकलधारा और धरनी तहसील में लोकेटेड है और ये मेलघाट टाइगर रिजर्व का भी पार्ट है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको टेक्टोना ग्रैंडीज, एन, टिवास, अवला, लेंडिया, धवाड़ा, कुसुम, ये सब इंपॉर्टेंट ट्री स्पीशीज है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। बैम्बू जो है इस फॉरेस्ट में बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा और कुछ ऑर्चर्ड्स और स्ट्रोबिलेंथीज भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मेडिसिनल प्लांट्स भी आपको देखने को मिलेंगे। फौना देखिए, यहाँ पे आपको Bengal tiger, Indian leopard, sloth bear, Usuri dhole, Indian jackal, striped hyena, Chowsingha, sambar, gaur, barking deer, ratel, flying squirrel, चीतल, नीलगाय, वाइल्ड बोर, लंगूर, रेसस मंकी, मकाक, ये सब आपको यहाँ पे फौना देखने को मिलेगा। क्रोकोडाइल को इंट्रोड्यूस किया गया था सिस्टमेटिक मैनर में 1990 में, ठीक है, और 1991 में सिद्धू कुंड में, ठीक है। तो ये हमने देखा गुगामल नेशनल पार्क। अब हम देखेंगे नवेगांव नेशनल पार्क को। ये है नवेगांव नेशनल पार्क, ये गोंदिया डिस्ट्रिक्ट के अर्जुनी मोरगांव सब डिवीजन में लोकेटेड है, ठीक है। तो ये है आपका नवेगांव नेशनल पार्क, महाराष्ट्र में लोकेटेड है ये, ठीक है। तो ये लोकेटेड है गोंदिया डिस्ट्रिक्ट के अर्जुनी मोरगांव सब डिवीजन में, महाराष्ट्र में। नेशनल पार्क में आपको बहुत सारे वेजिटेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ड्राई मिक्स्ड फॉरेस्ट से लेके मॉइस्ट फॉरेस्ट तक देखने को मिलेंगे। फॉरेस्ट टाइप जो है फाइव ए सी थ्री ये भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे southern tropical dry desert forest भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। महाराष्ट्र में लोकेटेड है गोंदिया डिस्ट्रिक्ट के अर्जुनी मोरगांव, ठीक है, सब डिवीजन में लोकेटेड है ये। अब एनिमल्स देखिए, यहाँ पे आपको tiger, panther, jungle cat, small Indian civet, palm civet, wolf jackal, bison, sambar, nilgai, chital, wild boar, sloth bear और नेथल लेविस, ये सब नेशनल पार्क में सब जानवर देखने को मिलेंगे। तो ये दोस्तों हमने वेस्टर्न इंडिया के अपने नेशनल पार्क सारे कवर कर लिए हैं। अब इसके बाद हम नॉर्दर्न इंडिया के सारे नेशनल पार्क देखेंगे, ठीक है। तो यही लेक्चर था, अगली लेक्चर के साथ बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।